होली या किसी भी त्यौहार में बनाने के लिए लास्ट मिनट में आप ये खीर या फिरनी बना सकते हो। इसे आप Badam Phirni भी कह सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा क्रीमी और डिलीशियस इसका टेस्ट आता है। बनाने में केवल आपको 15-20 मिनट से ऊपर का समय नहीं लगेगा। अगर आपको बिल्कुल झटपट क्रीमी खीर की Recipe चाहिए, ज़्यादा देर के लिए दूध को उबालते बैठना, ये सब आप तामझाम नहीं करना चाहते, तो ये Recipe पक्का आप लोग के लिए है। तो चलिए देखते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक बोल लिया है। हम चावल ले रहे हैं सिर्फ और सिर्फ एक चौथाई कप जितने, एक मुट्ठी में आ जाए इतनी ही चावल की हमें ज़रूरत है। वैसे देखा जाए तो जब हम खीर बनाते हैं, चावल को हम दूध के साथ पकाते हैं, बट इस बार है ना थोड़ा अलग तरीका। तो यहाँ मैंने इन चावलों को अच्छे से धो लिया है। अब ये प्रेशर कुकर लिया है मैंने, इसके अंदर हम टू टीस्पून जितना घी ऐड कर देंगे और जो ये धुले हुए चावल हैं इसे घी के अंदर जस्ट एक मिनट के लिए आपने रोस्ट कर लेना है और फिर काफ़ी सारा पानी डालकर इसे हमें पकाना है। देखिए मैंने पानी अच्छा खासा डाला है और जस्ट एक ही चुटकी नमक डालना है। नमक ज़्यादा नहीं होना चाहिए, सिर्फ एक चुटकी। और प्रेशर कुकर बंद करके हम सिर्फ इसकी दो या तीन विसल निकाल लेंगे। दो तीन विसल के अंदर चावल बढ़िया से पक जाएँगे और पकने का समय लगेगा पाँच या सात मिनट। तब तक हम दूसरा काम कर लेते हैं। हमारी Badam Phirni या बादाम खीर के अंदर बादाम होने ज़रूरी है, इसलिए ये कुछ मैंने 20 से 25 बादाम लिए हैं। इसे एक बोल के अंदर ले लिया और इसे हम भीगने के लिए छोड़ देंगे गर्म पानी के अंदर। गर्म पानी में भिगाने से इसका छिलका बड़ा जल्दी भीग जाता है, जिसे हम आसानी से रिमूव कर सकते हैं। चावल यहाँ पे बढ़िया से पक चुके हैं और घी की वजह से ना इसमें से स्मेल भी बहुत बढ़िया आ रही है। इसे आप चम्मच से ही मैश कर दो, पूरे गल जाते हैं क्योंकि हमने पानी बहुत ज़्यादा डाला था और हमें गलाने हैं, इसलिए पानी का यूज़ हमने ज़्यादा किया था। मैशर या तो चम्मच की हेल्प से इसे मैश कर लीजिए। हमने प्रेशर कुकर के अंदर चावलों को पका लिया है। इससे चावल जो दूध में पकते हैं वो समय आपका कम हो जाएगा। मैंने दोनों तरीके से आपके साथ ये Recipe शेयर की है। ऑथेंटिक तरीका भी बताया जिसमें दूध में चावल को पकाते, उसका टेस्ट तो अनबिलीवेबल होता है, बहुत ही ज़्यादा शानदार। बट ये वाला तरीका भी आप ज़रूर ट्राई करें, इससे भी आपको बहुत बढ़िया टेस्ट मिलेगा। तो पैन के अंदर लगभग डेढ़ कप जितना दूध मैंने यहाँ पे गर्म कर लिया है। 300 सौ एम एल ये दूध होगा और जैसे ही दूध में बॉयल आ जाए फिर हम ये मैश किए हुए चावल इसके अंदर डाल देंगे। अब ये चावल और दूध अगले पाँच मिनट के लिए हम बढ़िया से उबाल लेंगे, क्योंकि ये अभी अलग-अलग दिख रहा है ना, दूध एक तरफ भाग रहा है, चावल एक तरफ, ये दोनों चीज़ें कंबाइन हो जाए इसलिए इसे पाँच मिनट के लिए हम पकाएँगे। तो जब तक ये हो रहा है, यहाँ पे बादाम अच्छे से भीग गए हैं। इसको अगर हम प्रेस करेंगे ना बादाम को, इसका छिलका अलग हो जाएगा। छिलके भी आप रख सकते हो, लेकिन इससे ना फिर छिलके ठीक से पीसे नहीं जाते, इसलिए आप निकाल लो, वही बेहतर है। तो ये सारे छिलके मैंने अलग कर लिए और अब मिक्सी जार के अंदर ये बादामों को मैंने ले लिया। हमारी खीर में या फिरनी में क्रीमीनेस को बढ़ाने के लिए हम इसमें मिल्क पाउडर का यूज़ कर रहे हैं, जो टोटली ऑप्शनल है। अगर आप मिल्क पाउडर यूज़ नहीं करना चाहते ना तो जो हमने मिल्क लिया था ना पैन के अंदर, उसको पहले आपको पका के थोड़ा गाढ़ा करना पड़ेगा, फिर चावल उसमें डालने पड़ेंगे, तब भी आपको यही रिजल्ट मिलेगा। थोड़ा सा पानी डालकर इसकी मैंने एक स्मूथ सी पेस्ट बना ली है। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये भी बढ़िया से अब कंबाइन हो गया है। इसमें हम टू टीस्पून जितना घी ऐड कर देंगे। घी से फिरनी में स्वाद बहुत ही बढ़िया आता है। बढ़िया से हमारी खीर उबल रही है। गैस की फ्लेम को स्लो पर कर दीजिए और जो पेस्ट हमने बनाया था बादाम और मिल्क पाउडर का, वो इसमें ऐड कर दीजिए। इसे कंटिन्यूसली आपने चलाना है क्योंकि इसमें मिल्क पाउडर है तो चांसेस है कि नीचे लग सकता है। तो इसे मिक्स होने तक कंटिन्यूसली आप मिक्स करते रहिए। अब मैं इसमें डाल रही हूँ केसर का पानी। थोड़े से केसर के धागे मैंने पानी में, गर्म पानी के अंदर भिगो के रख दिए थे, तो ये केसर वाला पानी हम इसमें ऐड कर देंगे, जिससे हल्का येलो कलर इसको आ जाएगा। बहुत शानदार दिखता है, फ्लेवर भी बहुत बढ़िया आएगा। और एक दो मिनट पकाने के बाद अब आपको इसमें चीनी ऐड करनी है। तो चीनी मैं वन फोर्थ कप जितनी डाल रही हूँ, आप अपने पसंद से कम या ज़्यादा कर सकते हो। अब चीनी घुलेगी तो थोड़ा सा और ये पतला होगा। फिर इसके बाद फ्लेवर के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ इलायची का पाउडर, ये भी हम इसमें डाल देंगे। फ्रेश कुटी हुई इलायची है जिसका स्वाद ही अलग होता है। मिक्स करना है इसे एक बार। बादाम की खीर है हमारी, इसलिए हम बादाम के टुकड़े यहाँ पे थोड़े से यूज़ कर रहे हैं। और बस एक दो मिनट के लिए दोबारा इसे पका लीजिए। देखिए फ्रेंड्स, क्या क्रीमीनेस है, बहुत ही मज़े की लगती है। सिर्फ दूध अच्छी क्वालिटी का आपने यूज़ करना है, जो फुल फैट मिल्क हो, जिससे स्वाद अच्छा आएगा। चावल भी मैंने जो बासमती चावल इसमें यूज़ किए हैं वो मतलब सुगंध वाले चावल थे, जिससे फिर और ज़्यादा अच्छी लगती है खीर। तो कैसी लगी आप लोगों को हमारी आज की रेसिपी? इस होली में इसे ज़रूर ट्राई करें। मैं जानती हूँ पूरे महाराष्ट्र में पूरन पोली ज़रूर बनाई जाएगी, तो पूरन पोली के साथ ये बेस्ट कॉम्बिनेशन है। तो आप लोगों को हमारी आज की ये इंस्टेंट और सिंपल सी रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय और आप सभी को हैप्पी होली।